हेलो स्टूडेंट्स, आज हम एक एकांकिका देखेंगे जिसका नाम है जूलिया। एकांकी क्या होती है कि एक नाटक होता है जिसका एक ही अंक होता है, इसकी कहानी छोटी होती है और एक ही एपिसोड में ख़त्म हो जाते हैं, तो इसे कहते हैं एकांकिका, राइट। यही एकांकिका है। इस एकांकिका में क्या बताया है, रचनाकार अंतोन चेखव, लेखक कौन है इसके? अंतोन चेखव। अंतो अंतोन चेखव ने एकांकिका लिखे। तो इसमें उन्होंने क्या बताया कि दब्बूपन को त्याग कर अपने अधिकार न्याय के लिए सजग रहने हेतु प्रेरित किया है। देखो इसमें क्या बताया अंतोन ने कि दब्बूपन, दब्बूपन मतलब क्या, किसी के प्रेशर के अंडर प्रेशर रहना, किसी के प्रेशर के अंडर रहना, ओके, मतलब तुम्हारे ऊपर कोई दबाव बना के रखा है, तुम काम करते हो लेकिन वो इंसान स्ट्रिक्ट है या फिर रूड है, इसके लिए तुम उससे डरते हो, उससे डरते हो, तो ये जो डर है, ये डर को त्याग करना है। तुम काम कर रहे हो ना तो तुम्हारा हक बनता है, ओके। अपने अधिकार जो है, तुम्हारा जो अधिकार, तुम्हारा जो राइट्स है, वो राइट्स तुम्हारे न्याय के लिए सजग, सजग मतलब अलर्ट, अलर्ट रहने के हेतु प्रेरित किया है। मतलब उन्होंने क्या बताया कि हमें किसी के अंडर प्रेशर नहीं रहना है, ओके। अगर तुम किसी के गुलाम भी हो, किसी के यहाँ पे नौकरी भी कर रहे हो, तो नौकरी कर रहे हो ना, ईमानदारी से जब नौकरी कर रहे हो तो तुम्हारे सारे अधिकार तुम्हें मिलने चाहिए, ओके। वही बात इन्होंने जूलिया के थ्रू बताने की कोशिश की, की है। इस एकांकी में एक गवर्नेस है जिसका नाम है जूलिया, ओके, जूलिया वालसिल वालसी देवना, ओके, उस गवर्नेस का नाम है। ये गवर्नर जूलिया जो है, जूलिया ने दो तीन जगह पे काम किया है। अब यहाँ पे वो आई है तो देखते हैं यहाँ पे उसके साथ क्या होता है और उसको कैसे सबक मिलता है, ओके। बच्चों की गवर्नेस जूलिया वालसिल देवना आती है। जूलिया दबे स्वर में, आपने मुझे बुलाया था मालिक। उसके जो मालिक है जहाँ पे वो काम करती है, जहाँ पे बच्चों को संभाल रही है, उसका जो मालिक है, उस मालिक ने उसको बुलाया था। तो जूलिया आती है तो उसका स्वर जो है, स्वर मतलब उसकी जो आवाज़ है, वो आवाज़ को दबी हुई है। दबी हुई मतलब कैसे, डरने वाली, डर रही है, उसके डर के मारे जो आवाज़ थी ना, तो अंडर प्रेशर जैसे होते हैं ना, कोई डरा हुआ रहता है तो आवाज़ कैसे आती है, वैसे उसकी आवाज़ है। तो उसने पूछा अपने मालिक से कि आपने मुझे बुलाया? गृहस्वामी, हाँ हाँ बैठ जाओ जूलिया, खड़ी मत रहो। तो उसने क्या कहा कि हाँ मैंने तुम्हें बुलाया है, लेकिन सबसे पहले उसने क्या कहा, जूलिया को बैठने के लिए कहा और कहा कि खड़ी मत रहना। तो जूलिया बैठती हुई कहती है शुक्रिया। जूलिया ने थैंक्स कहा। अब गृहस्वामी देखो उसको क्या कहते हैं, जूलिया मैं तुम्हारी तनख्वाह का हिसाब करना चाहता हूँ। तनख्वाह मतलब पेमेंट, सैलरी।
तनख्वाह, तनख्वाह मतलब क्या? सैलरी। अब देखो क्या होता है ना, कभी-कभी कुछ ऐसे भी जॉब होते हैं ना, मतलब घर में जो जॉब करते हैं गवर्नेंस, तो उन लोग वहीं पे रहते हैं, वहीं पे खाना खाते हैं, ओके। और पेमेंट जो होते हैं, पेमेंट कभी-कभी पे खाने को, खाने को मिल रहा है, रहने के लिए जगह है, पहनने के लिए कपड़े हैं, तो कभी-कभी पैसों की ज़रूरत ही नहीं पड़ती, तो पेमेंट वैसे ही पड़ा रहता है। तो दो महीने के बाद, तीन महीने के बाद, छः महीने के साथ बाद एक साथ में पेमेंट होता है। सो, उसने कहा कि मैं तुम्हारा तनख्वाह जो तुम्हारा जो पेमेंट है, पेमेंट का हिसाब करना चाहता हूँ, मेरे ख्याल से तुम्हें पैसों की ज़रूरत होगी। उसने कहा कि दो महीने से, और जूलिया जो यहाँ पे लगभग दो महीने से काम कर रही है, तो दो महीने में उसने पगार नहीं ली थी, इसलिए गृहस्वामी को ही लगता है, मालिक को ही लगता है कि हो सकता है कि उसको पैसों की ज़रूरत पड़ी होगी। और जितना मैं तुम्हें जान सका हूँ, मुझे लगता है कि तुम अपने आप पैसे भी नहीं मांगोगे। और उसने कहा कि मैं तुम्हें पहचान गया, जहाँ तक मुझे पता है, या फिर जित इतने दिनों से जब मैं तुम्हें देख रहा हूँ, ओके, तो मुझे ऐसे लगता है मैंने तुम्हें पहचान लिया है कि जब तक मैं नहीं कहूँगा तुम पैसा भी नहीं मांगोगे, अपनी सैलरी जो है सैलरी भी नहीं मांगोगे, इसलिए मैं खुद ही तुम्हें पैसे देना चाहता हूँ, इसलिए मैं खुद चाहता हूँ कि मैं तुझे सैलरी दे दूँ। हाँ, तो तुम्हारी तनख्वाह तीस रूबल महीना तय हुई थी। तो उसने कहा कि ठीक है, अभी तनख्वाह की शुरुआत करते हैं। तो उसने कहा कि जब आप यहाँ पे काम करने आई थी तो आपकी तनख्वाह, आपकी जो पेमेंट है वो पेमेंट महीने में, एक महीने में तीस रूबल, जैसे हमारे यहाँ पे रूबल करेंसी का नाम है, जैसे हमारे यहाँ पे रुपया होता है वैसे वहाँ पे रूबल। तो उसने कहा कि थर्टी रूबल्स पर मंथ तुम्हारी सैलरी तय हुई थी ना। जूलिया विनीत वही दबी हुई स्वर में, जी नहीं मालिक, चालीस रूबल। विनीत, विनीत मतलब पोलाइटली, पोलाइटली कहते ऐसे गुस्से नहीं नहीं ऐसे नहीं, चालीस हुआ था ऐसे नहीं, थोड़ा सा कैसे हो ना विनीत मतलब थोड़ा सा पोलाइटली वो कहती है जी नहीं मालिक चालीस रूबल। उसने कहा कि नहीं थर्टी नहीं फोर्टी रूबल। चलो जूलिया ने इतना तो कहा। गृहस्वामी नहीं भाई तीस, ये देखो डायरी, पन्ने पलटते हुए मैंने इसमें नोट कर रखा है। उसने कहा नहीं नहीं थर्टी, थर्टी रूबल सी, और देखो डायरी मैंने डायरी में लिख कर रखा है, और खाली पीली कहता है डायरी के पन्ने से पलटता है ताकि उसको सच लगे। देखो कभी-कभी ऐसे होता है ना कि अगर सामने वाला हमें जब कहता है कि देखो मेरे पास सबूत है, और ऐसे पन्ने पलटने जो भी चीज़ ऐसे छानने लगता है, तो हमें लगता है कि हाँ उसके बाद सबूत होगा। मैं बच्चों की देखभाल और उन्हें पढ़ाने वाले हर गवर्नेंस को तीस रूबल महीना ही देता हूँ। और उसने कहा, गृहस्वामी ने कहा कि मेरा रेट ही उतना है, कोई भी मेरे घर पे बच्चों को संभालने के लिए, उनको पढ़ाने के लिए कोई भी गवर्नेंस आती है तो मैं थर्टी रूबल्स के ऊपर मैं उसको देता ही नहीं, तो आपको मैं फोर्टी कैसे दूंगा।
तुमसे पहले जो गवर्नेस थी उसे भी मैं तीस रूबल ही देता था। उसने कहा कि तुम्हारे पहले जो गवर्नेस थी, गवर्नेस मतलब पता है ना, जो बच्चों को, हाँ, घर में आके बच्चों को संभालते, जिसको हमारे यहाँ पे आया नहीं तो मावशी कहते। तो ये जो गवर्नेस थी, तो उसने कहा कि तुम्हारे पहले जो गवर्नेस थी उसे भी मैं थर्टी रूबल ही देता था। अच्छा, तो तुम्हें हमारे यहाँ काम करते हुए दो महीने हुए। तो उसने कहा ठीक है, ओके। उसने कहा कि जब से तुम यहाँ पे आए हो, जिस दिन से तुमने शुरुआत की है, तो तुम्हें यहाँ पे आते हुए दो महीने हुए हैं। जूलिया वापस दबे स्वर में कहती है, जी नहीं, दो महीने पाँच दिन, two months and five days. गृहस्वामी, क्या कह रही हो जूलिया, ठीक दो महीने हुए हैं भाई, मैंने डायरी में सब नोट कर रखा है। उसने कहा कि ये क्या करे तुम, दो महीने पाँच दिन कहाँ से हो जाएँगे? एग्जैक्टली क्या हुआ ना, दो महीने ही तुम्हें हुए हैं। और देखो मैंने मेरे डायरी में सब नोट करके रखा है। उनका एक ही डायलॉग है गृहस्वामी का कि मैंने डायरी में नोट करके रखा है। हाँ, तो दो महीने के बनते हैं सिक्सटी रूबल, साठ रूबल। तो उसने हिसाब किया कि थर्टी रूबल्स पर मंथ, मतलब दो महीने के हो गए सिक्सटी रूबल, ओके। लेकिन साठ रूबल तभी बनते हैं जब महीने में तुमने एक दिन भी छुट्टी न ली हो। उसने कहा कि थर्टी, सिक्सटी रूबल्स कब बनेंगे? जब तूने पूरे महीने में थर्टी के थर्टी डेज काम किया है, थर्टी या थर्टी वन डेज जो भी होंगे, मतलब तुमने एक दिन भी अगर छुट्टी ली है तो तुम्हारा पगार क्या हो जाएगा, कट जाएगा। समझ में ना? देखो जब तुम कहीं पे जॉब करते हो तो तुम्हें मंथली पेमेंट जब बताई जाती है, समझ में, तो मंथली मतलब क्या कि कंपनी के जो वर्किंग डेज होते हैं, twenty six days, twenty four days, thirty days, समझ में, तो उसके हिसाब से तुम्हें पगार मिलती है। महीने के पाँच हज़ार मतलब ऐसे नहीं कि दो दिन तुम नहीं गए तो तुम्हें पूरा पाँच हज़ार पगार मिलेगा, नहीं, महीने के पाँच हज़ार ओके थर्टी से डिवाइड करके जो भी वर्किंग डेज है उसे डिवाइड करने के बाद एक दिन के तुम्हारे कितने बनते हैं, तो उसके हिसाब से दो दिन की पेमेंट तुम्हारी कट हो जाती है, राइट। इसलिए उसने कहा कि सिक्सटी रूबल कब बनेंगे, अगर तुमने पूरा महीना काम किया है, एक दिन भी छुट्टी नहीं ली, तब तुम्हारे सिक्सटी रूबल्स बनते हैं। तुमने इतवार को छुट्टी मनाई है, उसने कहा कि संडे आपने क्या किया है, एक छुट्टी मनाई है, उस दिन तुमने कोई काम नहीं किया, उस दिन तुमने एक भी काम नहीं किया था घर का, घर में हो लेकिन काम नहीं किया है, मतलब वो छुट्टी हो गई, राइट, ओके। सिर्फ कोलिया को घुमाने के लिए ले गई हो, कोलिया घर के दो बच्चे उसमें से एक है कोलिया, तो उसने कहा कि कोलिया जो है, कोलिया को घुमाने के लिए तुम साथ में लेकर गए थे, और ये तो तुम भी मानोगे कि बच्चों को घुमाने के लिए ले जाना कोई काम नहीं होता, मतलब संडे है, संडे तुम घूमने जा रहे हो और तुमने अगर हमारे बच्चों को साथ में लेकर जाते हो तो उसका कोई वो काम नहीं होता है।
क्या होता है, वो काम नहीं होता। तो ये तुम भी मानते हो कि बच्चों को घुमाने के लिए लेकर जाना ये कोई काम नहीं होता। इसके अलावा तुमने तीन छुट्टियां और लिए, ठीक है ना। अब ये बंदा जो है उसको छुट्टियां गिना रहा है। जूलिया दबे स्वर में, जी आप कह रहे तो ठीक। तो जूलिया कहते कि आप कहते हो कि मैंने और तीन छुट्टियां ली है तो ठीक, रुक जाती है क्योंकि उसको पता है ना कि अगर नहीं कहूँगी तो बोलेगा मेरे पास लिखा हुआ है, डायरी में नोट किया है। तो इसलिए जूलिया भी बोलती है कि आपने अगर लिखा या फिर आप कहते हो तो होगा ही। गृहस्वामी, अरे अरे भाई मैं क्या गलत कह रहा हूँ? हाँ तो नौ इतवार और तीन छुट्टियाँ यानी बारह दिन तुमने काम नहीं किया। फिर उसने क्या नाइन संडेज, दो महीने में नाइन संडे और तीन छुट्टियाँ अलग से, मतलब ट्वेल्व डेज, बारह दिन तुमने काम नहीं किया है। ओके, यानी तुम्हारे बारह रूबल कट हो जाते हैं। ओके, यानी तुम्हारे बारह रूबल कट गए, सिक्सटी रूबल टू मंथ्स मतलब एक दिन का एक रूबल। ओके, तो उसके हिसाब से बारह दिन के बारह रूबल कट गए। उधर कोल्या चार दिन बीमार रहा और तुमने सिर्फ वान्या को ही पढ़ाया। पिछले हफ्ते शायद तीन दिन दांतों में दर्द था और मेरी पत्नी ने तुम्हें दोपहर बाद छुट्टी दे दी थी। देखो छुट्टियाँ अभी तक उसकी काउंट करके ख़त्म नहीं हुई है। ओके, और उसने कहा कोल्या चार दिन बीमार था तो तुमने सिर्फ वान्या को ही पढ़ाया। दो भाई है, कोल्या और वान्या। कोल्या बीमार है, तुमने वान्या को अकेले को ही पढ़ाया था। ओके, और पिछले हफ्ते शायद तीन दिन तुम्हारे दांतों में दर्द था, तुम हाफ डे लिया था तुमने, दोपहर बाद छुट्टी दे दी, तुमने काम नहीं किया था। तो बारह और सात उन्नीस, उन्नीस नागे, हाँ तो घटाओ, तो उसने कहा कि उन्नीस नागे, उन्नीस नागे मतलब उन्नीस पूरे हो गए। ओके, तो घटाओ अभी साठ में से उन्नीस, सिक्सटी में से नाइनटीन कट करो, कितने बचे? इकतालीस, इकतालीस रूबल, ठीक है, इकतालीस मतलब फोर्टी वन, तो फोर्टी वन रूबल तुम्हारे बनते हैं, ठीक है, इतना ही पगार तुम्हारा बनता है। वो रुसाई हो जाती है रोते स्वर में, जी हाँ हुए होंगे, आपने कहा है ना। गृहस्वामी डायरी के पन्ने उलटते, हाँ याद आया, पहली जनवरी को तुमने चाय की प्लेट और प्याली तोड़ी थी। देखो क्या क्या गिनवा रहा है, पैसा दे रहा है कि मांग रहा है वही समझ में नहीं आ रहा है।
समझ में आया ना? के सो पहली जनवरी को तुमने चाय की प्लेट, उसने कहा कि याद आया फर्स्ट जनवरी, फर्स्ट जनवरी को तुमने क्या किया था, चाय की एक प्लेट और एक प्याले एक कप आपने तोड़ दिया था। बहुत कीमती थी प्याली, मगर मेरे भाग्य में तो हमेशा नुकसान उठाना ही बदा है। उसने कहा कि वो प्याली जो कप था बहुत ही महंगा था, लेकिन जान दो मेरे नसीब में तो नुकसान ही उठाना पड़ा है। मैंने जिसका भला करना चाहा उसने मुझे नुकसान पहुंचाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। वो कहते हैं, वो कहता है गृहस्वामी कि मैंने हर एक इंसान का भला ही चाहा है, लेकिन जिसका मैंने भला चाहा उसने मुझे ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है। उसने तो कोई मतलब जिसका भला चाहा उसने कोई कसर ही नहीं छोड़ी, जितना हो सके उतने मुझे क्या क्या नुकसान पहुंचाया है। खैर मेरा भाग्य इसमें, अब मैं तुम्हें क्या बता सकता हूँ। फिर भी प्याली के दो रूबल तो ही काटूंगा ही काटूंगा, फिर भी प्याली के दो रूबल तो मैं काटूंगा। चलो महंगी थी, दस रूबल की थी, लेकिन जाने दो अभी सब भार तुम्हारे ऊपर क्या डालूंगा, चलो दो रूबल ही काट दिए। अब देखो उस दिन तुमने ध्यान नहीं दिया और वहाँ किसी टहनी की खरोच लगने से बच्चे की जैकेट फट गई। तुम्हारा ध्यान नहीं था, तुमने बच्चों को, बच्चों को पालना मतलब क्या, उनकी पढ़ाई, उनकी पढ़ाई लिखाई, उनकी देखभाल, खाना पीना, आना जाना, सब तुमने कपड़े लेते सब देखना है। अब तुमने ध्यान नहीं दिया और किसी ब्रांच से, किसी लकड़ी से खरोच में आकर बच्चे की जैकेट फट गई। अब दस रूबल तो उसके भी कटेंगे, जैकेट फटी ना तुम्हारी वजह से फटी है तो तुम्हारे पगार से ही कटेंगे। इसी तरह तुम्हारी लापरवाही की वजह से घर के सफाई करने वाली नौकरानी मारिया वाना के नए जूते चुरा ले गई। तुमने ध्यान नहीं दिया था इसलिए जैकेट फट गई। उसके साथ साथ तुमने ध्यान नहीं दिया इसलिए घर में और एक जो नौकरानी है मारिया, मारिया ने क्या किया, नए जूते चुरा कर लेकर गई। अगर तुम्हारा ध्यान होता तो वो चुरा के लेकर नहीं जाती, तो ये तुम्हारी लापरवाही है कि तुमने ध्यान नहीं दिया, तो इसके पैसे भी ओके। वो रुक जाते हैं और बोलते तुम मेरी बात सुन रहे हो ना क्या अनसुना कर रही हो। जूलिया मुश्किल से अपनी रुलाई, जूलिया को रोना ही आ रहा है, यार ये पैसा दे रहा है कि मांग रहा है, और दे रहा है तो इतना सुना सुना के क्यों दे रहा है, इतना ईमान, मतलब इतने ईमानदार से काम करने के बाद भी छोटी छोटी जो बातें, छोटी छोटी बातों की भी उसने इग्नोर नहीं किया है। जी सुन रही हूँ गृहस्वामी, हाँ ठीक है। अब देखो भाई, तुम्हारा काम बच्चों को पढ़ाना और उनकी देखभाल करना है, तुम्हें इसी के तो पैसे मिलते हैं। उसने कहा कि देखो अब तुम यहाँ पे काम करते हो तो तुम्हारा काम क्या है, बच्चों को पढ़ाना, बच्चों को लिखाना, उनकी देखभाल करना, और आखिर इसी के तो पैसे तुम्हें मिलते हैं। ऐसे ही बच्चों को सामने बिठा कर रखो और उनको देखते रहो, इसके तो पैसे मिलते नहीं है। उनकी पढ़ाई, उनकी लिखाई, उनकी स्टडी, उनको देखभाल करना, ये सब तुम्हारा काम है। तुम अपने काम में ढील दोगी तो पैसे कटेंगे ना। अब पैसे भी क्या पेड़ में नहीं उगते, उठा के दे दिए।
ओके, मैं ठीक कह रहा हूँ ना? तो जूतों के पाँच रूबल और कट गए। और हाँ, दस जनवरी को मैंने तुम्हें दस रूबल दिए थे, इस तरह से जूतों के पाँच रूबल कट गए। वापस को कुछ याद आता है, अरे हाँ अभी याद आया, टेंथ जनवरी, टेंथ जनवरी को मैंने तुमको दस रूबल दिए थे। जूलिया रो रही है, लगभग रोते हुए कहते हैं, जेनी आपने कुछ नहीं, वो कुछ नहीं इतना ही बोल पाते, उसके आगे बोल नहीं पाते, क्योंकि वो रो रही है, उसकी आवाज़ नहीं निकल रही है। अरे मैं क्या झूठ बोल रहा हूँ? मैं डायरी में हर चीज़ नोट कर देता हूँ। देख गुरु से बोलते, अरे आपने कुछ नहीं दिया मतलब क्या? तो मैं क्या झूठ बोल रहा हूँ कि मैंने आपको टेन रूबल दिए थे? देखो मेरे डायरी में सब नोट करके रखा है, तुम्हें यकीन नहीं हो तो दिखाओ डायरी। डायरी के पन्ने यूँ ही उलटने लगता है, ऐसे ही डायरी के पन्ने उलटता है। समझ में ना? देखो कभी कभी इतना स्कूल में, मैंने पहले ही कहा ना, कभी कभी स्कूल में तुमने होमवर्क किया है, तुम लास्ट बेंच के ऊपर बैठे हो, अभी टीचर को वहाँ तक जाने के लिए कंटाल आता है, ओके? और जब टीचर बोलते ना मैं होमवर्क चेक करूँगी, तुम सबसे पहले अपना बुक ला के रखते हो, क्योंकि तुम्हें कॉन्फिडेंस होता है कि मैंने होमवर्क किया है। अब दो तीन जने होमवर्क किया है, चौथा जो चौथा उसी लाइन में खड़ा होता है, मिस मैंने भी किया है, तो मिस वहाँ तक जाते नहीं, बोलते ठीक है किया है तो ये तो साइन कर दे उसके बुक के ऊपर। और बाजू वाला, बाजू वाले के साथ उसकी सेटिंग लगी रहती है, वो क्या करता है, क्योंकि टीचर को भरोसा है कि ये बुक दे रहा है मतलब इसने होमवर्क किया होगा। अक्सर जो होमवर्क करते हैं ना, वो सबसे पहले बुक लेकर आते हैं, ओके, याद से बुक लेकर आते हैं। क्यों मालूम है? क्योंकि मैंने होमवर्क किया है, तो जिसने नहीं किया उसको मार पड़ेगी, और जिसने होमवर्क किया ना वो क्लास में के सबसे पहले क्या करेगा, याद दिलाएगा, टीचर होमवर्क चेक करना है, क्योंकि जिसने नहीं किया उसको पड़ेगी और इसको पड़ेगी नहीं। सो, इस तरह से वो क्या करता है, पन्ने पलटने लगता है। दिखाओ डायरी, डायरी के पन्ने उलटने लगता है। जूलिया आंसू पोंछती हुई, आप कह रहे तो आप तो कहते हो ना, आपने लिख के रखा है तो दिए ही होंगे, जान दो मुझे याद नहीं है। गृहस्वामी वापस कड़े स्वर में, दिए होंगे नहीं, दिए हैं, थोड़ा रूडली, अरे दिए होंगे मतलब दिए है, मुझे याद है ना, ठीक है, घटाओ सत्तालीस, सत्ताईस, इकतालीस में से फोर्टी वन में से क्या करो, ट्वेंटी सेवन कट करो, फोर्टीन, कितने बचे, फोर्टीन रूबल, ठीक है ना। जूलिया आंसू पीती हुई कांपती आवाज़ में, मुझे अभी तक एक ही बार कुछ पैसे मिले थे और वो मुझे मालकिन ने दिए थे, सिर्फ तीन रूबल, ज़्यादा नहीं। जूलिया भी अपना, चलो जूलिया ने भी अपना थोड़ा मुंह खोल ही दिया है, उसने कि देखो मुझे अभी तक याद है कि मुझे अभी तक कुछ पैसे मिले थे, नहीं मिले थे ऐसे बिल्कुल नहीं, कुछ मिले थे, लेकिन वो मुझे आपने नहीं मालकिन ने दिए थे, और जहाँ तक मुझे याद है तीन रूबल दिए थे, ज़्यादा नहीं, थ्री रूबल्स ओनली।
ये सुनने के बाद मानो गृहस्वामी के ऊपर जैसे आसमान ही टूट पड़ा। हाँ अच्छा, और इतनी बड़ी बात तुम्हारी मालकिन ने मुझे बताई नहीं, बताई तक नहीं। अभी देखो तुम नहीं बता तो अनर्थ हो जाता, राइट। तो गृहस्वामी देखो कहते कि अच्छा मतलब इतनी बड़ी बात है, मतलब तुम्हारी मालकिन ने तुम्हें, तुम्हें तीन रुपये रूबल दिए और मुझे बताया नहीं। अब देखो तुम अगर नहीं बताती तो हो जाता ना अनर्थ। खैर देर से ही सही, मैं उसको डायरी में नोट कर लेता हूँ। डायरी खोलकर उसमें कुछ लिखता है। हाँ तो फोर्टीन में से तीन और घट गए, कितने बचे? ग्यारह रूबल। देते हुए संभाल लो, गिन लो, ठीक है ना। अब इसके बाद कुछ भी काटने के लिए, पैसे काटने के लिए कुछ भी रीज़न नहीं है। तो जो भी इलेवन रूबल बचे हैं वो उसको हाथ में देकर कहता है कि ये लो, गिन लो, ठीक है ना। जूलिया कांपते हाथों से रूबल लेती है, कांपते स्वर में जी धन्यवाद। वो कांपते हुए डरी है बेचारे, डरे हुए ऐसे कांपते हुए हाथ से रूबल लेती है और वही कांपते हुए स्वर में थैंक्स भी कहती है। गृहस्वामी अपना गुस्सा नहीं संभाल पाता, ऊंचे स्वर में लगभग चिल्लाते हुए। गृहस्वामी को और गुस्सा आता है, अपने गुस्से को संभाल नहीं पाता, कंट्रोल नहीं कर पाता और लगभग वो चिल्लाता है, उसको डांटता है, तुम, तुम मुझे धन्यवाद दे रही हो जूलिया, जबकि तुम अच्छी तरह जानती हो कि मैंने तुम्हें ठग लिया है, तुम्हें धोखा दिया है, तुम्हारे पैसे हड़प लिए और तुम, तुम इसके बावजूद मुझे धन्यवाद दे रही हो। देखो जूलिया ने धन्यवाद कहने के बाद गृहस्वामी को गुस्सा आता है। उन्होंने कहा तुम थैंक्स बोल रहे हो जूलिया, जबकि तुम अच्छी तरह से जानते हो कि मैं तुम्हें फंसा रहा हूँ, मैं तुम्हें धोखा दे रहा हूँ, मैं तुम्हारे पैसे हड़प रहा हूँ, इतना करने के बाद भी तुम धन्यवाद, मतलब कैसे इंसान हो तुम यार कि इतना सब कुछ, मतलब इतना अन्याय होने के बाद भी धन्यवाद। गुस्से में आवाज़ कांपने लगती है। जूलिया, जी हाँ मालिक। जूलिया कहती है कि हाँ मैं धन्यवाद ही कहूँगी। गृहस्वामी को और गुस्सा आता है, जी हाँ मालिक, जी हाँ मालिक, क्या, क्यों जी हाँ मालिक, क्यों धन्यवाद देना चाहती हूँ? जूलिया डर जाती है भयभीत स्वर में, क्योंकि इसके पहले मैंने जहाँ जहाँ काम किया उस लोगों ने तो मुझे एक पैसा तक नहीं दिया, आप कुछ तो दे रहे हैं। देखो जूलिया ने थैंक यू क्यों कहा, क्योंकि इसके पहले जूलिया ने जहाँ जहाँ काम किया है वहाँ से उसे एक पैसा भी नहीं मिला है। तो जूलिया वही कहती है कि मैंने जहाँ जहाँ काम किया वहाँ से मुझे कुछ भी नहीं मिला, आप एटलीस्ट ग्यारह रूबल तो मुझे दे रहे हो, राइट। क्रोध के कारण कांपते हुए उत्तेजित स्वर में, उन लोगों ने तुम्हें एक पैसा तक नहीं दिया जूलिया, मुझे ये बात जानकर ज़रा भी आश्चर्य नहीं हो रहा है। उसने कहा, उसको गुस्सा आता है गृहस्वामी को, और गुस्से में कहता है कि उन लोगों ने जहाँ पे तुमने काम किया उन्होंने तुम्हें पैसा तक नहीं दिया, ये जानकर मुझे आश्चर्य नहीं हो रहा है, क्योंकि तुम्हारे जैसे लोग जो होते हैं, ओके, उनको अगर पैसा नहीं मिलता है कोई आश्चर्य की बात नहीं, क्योंकि तुम अपना मुंह नहीं खोलते हो, अपने अधिकार के लिए लड़ते नहीं हो। फिर उनका स्वर धीमा कर, जूलिया मुझे इस बात के लिए माफ़ कर देना कि मैंने तुम्हारे साथ एक छोटा सा लेकिन क्रूर मजाक किया था। उसने कि मुझे माफ़ करो, मैंने तुम्हारे साथ एक छोटा सा मजाक किया था, ओके, एक रूडली ऐसे एक मजाक किया, पर मैं तुम्हें सबक सिखाना चाहता था। क्या कहा उसने, मैं तुम्हें एक लेसन, एक सबक सिखाना, सिखाना चाहता था। देखो जूलिया, मैं तुम्हारा एक पैसा नहीं मारूंगा, तुम्हारा एक भी पैसा मुझे नहीं चाहिए, ओके, तुम्हें पूरे के पूरे सिक्सटी रूबल मिलेंगे जेब से निकालकर। ये है तुम्हारे अस्सी रूबल, एटी रूबल ना, दो महीने के फोर्टी रूबल पर मंथ डिसाइड हुआ था, तो दो महीने के एटी रूबल। तो उसने कहा कि ये लो तुम्हारे एटी रूबल, मैं अभी इन्हें तुम्हें दूंगा, तुम्हें देने, तुम्हारा पैसा मैं तुम्हें दूंगा ही दूंगा, लेकिन इसके पहले कुछ कहना चाहिए, पूछना चाहूँगा। देखो उसने क्या पूछा है। जूलिया, क्या ये ज़रूरी है इंसान भला कहलाने के लिए इतना दबू, इतना भीरू और बोदा बन जाए कि उसके साथ जो अन्याय हो रहा है उसका विरोध तक न करे? किसी ने तुम्हें अच्छा बोलना चाहिए, इंसान कितना शांत है, कितना अच्छा है, ओके, गाय है, बोलते ना गाय है, स्वभाव में गाय है, समझ में है ना। तो ऐसा कहलाने के लिए क्या इतना दबू, इतना डरपोक, इतना प्रेशर में, इतना दबे हुए, इतना बोदा, इतना बुद्धू रहना ज़रूरी है कि तुम्हारे साथ कोई अन्याय कर रहा है, ओके, मीठी मीठी बातें करके तुम्हें फुसला रहा है और तुम तुम्हें ठग रहा है, तुम्हारे साथ अन्याय कर रहा है, लेकिन तुम इस बात से खुश हो कि वो तुम्हें अच्छा कह रहा है, समझ में है ना, और तुम्हें वो लूट रहा है, अन्याय हो रहा है, उसका विरोध तक, मतलब अन्याय तुम्हारे साथ हो रहा है, तुम देख रहे हो, समझ भी रहे हो, लेकिन उसके अपोजिशन में नहीं जा रहे हो, उसका अपोज नहीं, उसको विरोध नहीं कर रहे हो, बस खामोश रहे और सारी ज़्यादतियाँ सहता जाए, जो भी तुम्हारे पास जुल्म होते हैं, मतलब ना बोलने के लिए सामने बोल दिया ये ऐसा है वैसा है, ये तो हमारा पूरा घर इसी के हाथ में रहता है, पूरा का बिजनेस यही संभालते हैं, ऐसे वैसे इनका ही है, और बाद में फिर उसको खरी खोटी सुनाओ, उसके ऊपर अन्याय करो, नहीं जूलिया, नहीं, इस तरह खामोश रहने से काम नहीं चलेगा। इस तरह से चुपचाप रहोगे तो कुछ भी होने वाला नहीं है। अपने को बचाए रखने के लिए तुम्हें इन कठोर, क्रूर, निर्मम और हृदयहीन संसार से लड़ना होगा। तुम्हारा अस्तित्व अगर तुम्हें बनाना है, तुम्हें अपने आप को बचाना है, तो ये जो कठोर, ये संसार है, बहुत ही कठोर है, बहुत ही रूढ़ है, क्रूर है, ओके, अन्यायी है, दानव है, निर्मम है, इनके अंदर ममता नहीं है और हृदयहीन, इनके अंदर दिल तो है, दिल है लेकिन पत्थर का दिल है। ऐसे लोगों से संसार तुम्हें लड़ना होगा। अगर तुम नहीं लड़ोगे तुम्हारा अस्तित्व नहीं रहेगा, तुम अपने आप को बचा नहीं पाओगे। अपने दांतों और पंजों के साथ लड़ना होगा पूरी शक्ति से। तुम्हारे दांत है, तुम्हारे पंजे हैं, इसे तुम अपना वेपन बनाओ, अपने शस्त्र बनाओ और इसके साथ तुम्हें लड़ना होगा पूरी ताकत के साथ। मत भूलो जूलिया, इस संसार में दब्बू और रीढ़ रहित लोगों के लिए कोई स्थान नहीं है, कोई स्थान नहीं है। उसने जूलिया को एक मैसेज दिया, एक उपदेश दिया। देखो जूलिया, इस संसार में, इस दुनिया में दब्बू जो डरपोक होते हैं, जो किसी के प्रेशर में रहते हैं, रीढ़ रहित, रीढ़ रहित मतलब रीढ़ की हड्डी उनकी ना नहीं होती है, कमज़ोर होते हैं, उनके लिए इस दुनिया में कोई स्थान नहीं है। ऐसे लोग जो होते हैं अपना प्रोग्रेस कभी नहीं कर पाते। तो तुम ईमानदार से, तुम ईमानदार से अपना काम कर रहे हो तो उतना ही तुम्हारा अधिकार बनता है कि उसका मोबदला तुम्हें मिलना चाहिए। ओके, तुम अपना हंड्रेड परसेंट दे रहे हो तो तुम्हें भी हंड्रेड परसेंट मिलना ही चाहिए। ये तुम्हारे अधिकार होते हैं। ओके, तो अपने जो अधिकार है, इन अधिकार के प्रति इंसान ने जागृत रहना चाहिए। ओके, यही बात लेखक अंतोन जी हमें बताना चाहते थे। तो जूलिया के माध्यम से, जूलिया के थ्रू उन्होंने वही बात हमें बताई है कि हमेशा याद रखो, जब तुम अपना हंड्रेड परसेंट देते हो तो सामने वाले से भी हंड्रेड परसेंट तुम्हें मिलना ही चाहिए। अपने अधिकार के प्रति अपने अपना कर्तव्य तुम ठीक ठाक से निभा रहे हो। जब अपना कर्तव्य निभा रहे हो तो अपने अधिकार के प्रति भी तुमने सजग रहना चाहिए। Okay, thank you.